जैसा कि आप सभी जानती हैं कि कलर्स चैनल के मोस्ट पॉपुलर और कॉन्टरवर्शन शो बिग पॉस सीजन 14 का खिताब अपने नाम किया है टीवी एक्टरस रुबिना दिलेक ने चमचमाती ट्रोफी रुबिना दिलेक ने अपने नाम की है रुबिना दिलेक लगातार जशन में डूबी हुई नजर आ रही है तो वही रुबिना लगातार चर्चा में भी बनी हुई है वही साथ ही साथ ये भी सभी जानते हैं कि रुबिना दिलेक ने कॉन्टरवर्शन श दिल को जीता फिनाले से पहले ही अभिनव शुकला को घर से पाहर कर दिया गया वही हाल ही में अभिनव के फैंस के लिए एक बेहद बड़ी खुश खबरी आई है अभिनव को मिला है एक बेहद प्यारा सा तोफा जिहां दोस्तों खबरों के मताबिक सामने आया है कि अभिनव शुकला फैन्स की दिलों पर राच करते हुए नजराय शो के जरिये और फैन्स से भरपूर प्यार मिला भरपूर सपोर्ट मिला अभिनव को तो वहीं अब शो की बाद अभिनव की करियर को एक बड़ा आयाम भी मिलने जा रहा है हाल ही में अभिनव शुकला ने अपने इंटरव्यू में बताया है कि उन्हें अच्छे सीरियल्स और म्यूजिक वीडियो के साथ-साथ बहुत सारे नए काम की पेशकस की गई है वहीं अभिनव शुकला ने इनमें से किसी एक तरह के प्रोजेक्ट को सेलेक्ट करने में वक्त लग रहा है जिहां दोस्तों खबरों की मताबिक सामने आया है कि अभिनव शुकला को फिल्मेकर करन जोहर की एक नए प्रोजेक्ट की पेशकस की गई है हालांकि इस बारे में कोई ओफिशियल पुष्टी तो नहीं की गई है लेकिन खबरों की माने तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है फिलहाल देख जाए तो अभिनव शुकला यदी करन जोहर की किसी प्रोजेक्ट के लिए फाइनलाइज किये जाते हैं तो बॉलवूर्ड इंडस्टी में अभिनव की ये दूसरी फिल्म होगी दरसल जानकारी के आप सभी को बता दें कि अभिनव ने हिंदी सिनेमा जगत में फिल्म अकस अभिनव शुकला नजर आए थे जरीन खान और कौतम रोडे के साथ वल देखा जाए तो फिल्हाल अभिनव शुकला के करियर को एक नया मुकाम मिलने जारा है और ऐसे में देखा जाए तो अभिनव के फैंस के लिए ये बाकि में बेहत बड़ी खुश ख़बरी है हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस